बच्चों, अगर आप लोग भी पढ़ाई करने बैठ रहे हो तो मन में यही लग रहा है कि पता नहीं पेपर मुश्किल आएगा, इजी आएगा, कैसा आएगा। एक बार आपको लगता है कि जून 24 है, न्यू स्कीम है, पहली बार आ रहा है पेपर इजी देगा आईसीएआई। दूसरी बार आपको लगता है नहीं, जून 24 है, न्यू स्कीम है, लेवल बढ़ गया है पढ़ाई का, तो हो सकता है पेपर मुश्किल आ जाए। तो अगर आपके मन में भी डाउट है तो वीडियो आपके लिए है, पूरी वीडियो ज़रूर देखेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि जी हाँ, न्यू स्कीम है। न्यू स्कीम में लॉ के पेपर में स्पेशली बीसीआर रिमूव होने से मैक्सिमम बच्चे परेशान हैं। कुछ बच्चे खुश भी हैं कि चलो इंग्लिश से भला पीछा छूटा, लेकिन कुछ बच्चे परेशान भी हैं। मैक्सिमम बच्चे इनफैक्ट परेशान हैं क्योंकि अब इंग्लिश चली गई है, बीसीआर चली गई है, स्कोरिंग पोर्शन आउट होने की वजह से जिन बच्चों को लॉ में तकलीफ होती थी अब उन्हें और ज़्यादा तकलीफ फेस करनी पड़ रही है। तो आपको क्या करना है, आपको इस तरीके से पढ़ाई करना है जैसे मैं आपको बता रही हूँ। न्यू स्कीम है, पेपर लेंदी हो सकता है। ऑलरेडी लॉ का पेपर थोड़ा लेंदी आता है, बट थोड़ा और लेंदी आपको फील होगा। क्यों? क्योंकि अब पूरे हंड्रेड मार्क्स की लॉ आएगी, तो आपको पूरा लॉ का पेपर सोच सोच के अटेम्प्ट करना, it might take time. Time management नहीं करोगे तो दिक्कत होगी ही होगी। दूसरा क्वेश्चन का लेवल हाई हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि इंटर वाले चैप्टर्स आपके आ गए हैं, तो कहीं ना कहीं आईसीएआई अब चाहता है कि आप लोग इंटर के लेवल की थोड़ी बहुत पढ़ाई करके चलो। तो देखो, चीज़ें वही हैं, कॉन्सेप्ट वही हैं, कॉन्सेप्ट कहीं और से उतर के नहीं आया है तो, लेकिन क्वेश्चंस का लेवल हाई हो सकता है का मतलब ये है कि आपकी क्वेश्चन फ्रेमिंग, जैसे हमने दिसंबर में देखी थी, इंस्टीट्यूट ने वहीं आपको हिंट दे दिया था दिसंबर 23 में ही कि भैया पेपर का क्वेश्चन, पेपर में क्वेश्चन ऐसे बनाए जा सकते हैं, इजी टॉपिक को भी टफ क्वेश्चन में कैसे प्रेजेंट कर सकते हैं, वो आईसीएआई के पास स्किल है। तो हाँ, पेपर लेंदी हो सकता है, क्वेश्चंस का लेवल हाई हो सकता है, उसके लिए आप बिल्कुल प्रिपेयर रहेंगे। प्रिपेयर कैसे रहना है, प्रिपरेशन के लिए आपको सिर्फ प्रैक्टिस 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 करनी है, ठीक है। सबसे पहली चीज, सबसे मेन चीज, हंड्रेड परसेंट कंटेंट जरूर करके जाएंगे बेटा, कोई चीज छोड़नी नहीं है, ठीक है, क्योंकि कोई ऐसा रूल नहीं है कि इंपॉर्टेंट चीजें ही आएंगी। बच्चे पूछते हैं मैम इंपॉर्टेंट टॉपिक, बेटा क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक, कोई रूल है कि इंपॉर्टेंट टॉपिक में से इंस्टीट्यूट एग्जाम में पूछेगा, ऐसा तो कहीं नहीं लिखा, ठीक है। उसके बाद practice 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 is the key. जितने ज़्यादा क्वेश्चन आंसर्स प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा हाथ साफ होगा, उतना माइंड ज़्यादा चलेगा एग्जाम में, ठीक है। प्रैक्टिस आपको कैसे करनी है, सारे आपको इंस्टीट्यूट के क्वेश्चंस करने हैं, सारे मॉक टेस्ट पेपर्स के क्वेश्चन करने हैं, सारे पास्ट ईयर पेपर्स के क्वेश्चन करने हैं, सारे आपको आरटीपीएस के क्वेश्चन करने हैं। अभी आप चाहो तो अलग अलग इनको ओपन कर करके कर सकते हो, मिनिमम पिछले एट टू टेन ईयर्स के आपको करने ही करने हैं, या फिर आप परफेक्ट प्रैक्टिस बुक ले सकते हो बच्चों। परफेक्ट प्रैक्टिस बुक में ये सारे क्वेश्चंस आपको एक जगह पे मिल जाएंगे। Ma'am how is it possible कि एक बुक में आपने इतने सारे क्वेश्चंस डाल दिए? बेटा क्वेश्चन स्ट्रेटेजिकली अरेंज्ड हैं और रिपीटेड क्वेश्चन को मार्क करके दे रखा है आपको, ताकि आपको पता लग जाए कि अच्छा ये क्वेश्चन इतनी बार आया है। ऐसा नहीं है एक क्वेश्चन का दस बार आया तो दस बार गिवन है बुक में, नहीं, इतना लेंदी कंटेंट नहीं है, बहुत ही समराइज्ड कंटेंट है और स्ट्रेटेजिकली अरेंज्ड है।
आपको क्या करना है बेटा, एक और चीज, टेस्ट बहुत सारे देने हैं। क्वेश्चंस के प्रैक्टिस आप पीपी बुक से कर लोगे, लेकिन टेस्ट, टेस्ट आपको देने हैं। टेस्ट सीरीज आप कहीं से परचेज करना चाहते हो परचेज कर सकते हो।
एंड बच्चों अगर आप टेस्ट के लिए चाहो तो हमारे all India challenge test series 3.0 में भी एनरोल करा सकते हो। इसमें आपको सारे सब्जेक्ट के टेस्ट मिलेंगे, सिर्फ लॉ के ही नहीं, और चैप्टर वाइज टेस्ट भी होंगे, फुल कोर्स यानी कि मॉक टेस्ट भी होंगे, तो आपकी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी। लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। एंड वन मोर थिंग बच्चों, ये कोर्स फर्स्ट मई से स्टार्ट हो चुका है, तो अगर आपको एनरोल कराना है तो फटाफट से एनरोल करा लेंगे।
इसके अलावा हमारी अगर आप सेल्फ स्टडी किट लेना चाहते हो उसमें आपको टेस्ट्स मिलते हैं। हमारे कोर्स में तो मिलते ही हैं, 9.0 पूरा कोर्स है, उसमें तो मिलते ही मिलते हैं आपको सब कुछ। टेस्ट मिलता है, पीपी बुक मिलती है, पीआर बुक मिलती है, डाउट सेशन मिलते हैं, लाइव क्लास मिलती है, रिकॉर्डेड मिलती है, बहुत कुछ मिलता है। इसके अलावा आप खाली अगर टेस्ट देना चाहते हो तो आप सेल्फ स्टडी किट ले सकते हो, उसमें आपको टेस्ट मिलेगा और आपको टेस्ट चेक होके मिलेंगे बाय एक्सपर्ट फैकल्टीज, ठीक है। तो आप टेस्ट की प्रैक्टिस ज़रूर करेंगे बेटा, बिना टेस्ट दिए किसी का लॉ आज तक क्लियर नहीं हुआ है, ठीक है। आंसर लिखना आना चाहिए, आंसर आप सही लिख रहे हो नहीं लिख रहे हो कैसे पता लगेगा जब आप टेस्ट दोगे, ठीक है। ये हो गई चैप्टर वाइज टेस्ट के बाद जो आपको बहुत सारे देने हैं, मतलब सब चैप्टर्स के सब टॉपिक्स के टेस्ट देने हैं। इसके अलावा minimum 5 to 6 mock test paper आपको सॉल्व करने होते हैं, ठीक है। हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स की कंप्लीट, ताकि आप टाइम मैनेजमेंट कर सको। तो टाइम मैनेजमेंट आपको कैसे करना है, टाइम मैनेजमेंट के लिए आपको ध्यान रखना है कि एक मार्क के क्वेश्चन के लिए आपको 1.5 मिनट से ज़्यादा नहीं देना है। तो अगर आपका 6 मार्क का क्वेश्चन आया है तो 6 इंटू वन पॉइंट फाइव यानी कि आपको 9 मिनट से ज़्यादा उसमें नहीं इन्वॉल्व करने हैं। अगर आपको 9 से ज़्यादा 10, 11, 12, 15 मिनट्स ऐसे लग रहे हैं तो कुछ ना कुछ गलत हो रहा है, स्टॉप कर दो यहीं पे और नेक्स्ट क्वेश्चन पे स्विच हो जाओ, वरना पेपर छूट जाएगा, ठीक है। तो पेपर लेंदी रहने वाला है, पेपर का लेवल हाई हो सकता है, you can say it might be on a difficult side, पर अगर आप प्रिपरेशन ढंग से करके जाओगे, सारा कंटेंट कवर करके जाओगे, प्रैक्टिस करके जाओगे, तो ईजी और हार्ड, हार्ड आपके लिए कोई मैटर नहीं करता है, राइट। और आप जानते हैं ग्रूमिंग एजुकेशन अकेडमी आपके साथ है हमेशा। आपको कोई भी अगर आपको परफेक्ट प्रैक्टिस बुक लेनी है, पी आर बुक लेनी है, इनफैक्ट मैं आपसे कहूँगी कि multiple revision is the key. अगर आप मल्टीपल रिवीजन नहीं करोगे तो बेटा आपको कॉन्सेप्ट याद नहीं रहेंगे। अगर आपको कॉन्सेप्ट याद नहीं रहेंगे बेटा तो एग्जाम में सोचते रह जाओगे। Multiple revision is the key. P R book आप लोग ले सकते हो, परफेक्ट रिवीजन बुक इस तरीके से ड्राफ्टेड है, 100% कंटेंट कवर है। आपको जो केस स्टडीज होती हैं लॉ में वो सारी एक साथ दे के रखी है, कीवर्ड्स की पूरी लिस्ट एक साथ दे के रखी है ताकि आप रिवाइज कर सको। मास्टर क्वेश्चन दे के रखे है। पीपी बुक के अलावा आप ये क्वेश्चंस करोगे तो इसके बाहर से आने का तो कोई मतलब मुझे नहीं लगता कि कोई स्कोप बचता है, ठीक है। ये सारी बातें फॉलो कर लो, पेपर इजी हार्ड आपके लिए इजी हो जाएगा, बस ये मैं बता सकती हूँ, ये मैं गारंटी ले सकती हूँ, ठीक है। तरीके से सारी चीज़ आप फॉलो करोगे तो अगर आपको कोई भी दिक्कत लगती है, कोई भी इशू लगता है तो ग्रूमिंग एजुकेशन अकेडमी आपके साथ है। आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो बेटा।
triple eight triple eight zero four zero two. ये नंबर आप नोट डाउन कर लेंगे। कोई भी आपको क्वेरी है कोर्स के रिगार्डिंग, बुक्स के रिगार्डिंग, तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो और हमारे जो स्टाफ है वो आपको कोऑर्डिनेट कर लेगा, आपसे आपकी क्वेरीज को रिजॉल्व कर देगा। तो आई होप ये वीडियो आपको यूजफुल लगी होगी। फटाफट से अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसको शेयर कर दो बेटा, ताकि उन्हें भी यूजफुल इन्फॉर्मेशन मिल जाए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे। आज का वीडियो मैं एंड करती हूँ बेटा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. जय श्री श्याम।